Anybody know about LFI? Okay, ये ये हमारा डायग्राम है। सपोज आवाज़ आ रही है मेरी? हाँ, Okay okay.
Yes.
So LFI क्या है? LFI एक वल्नरेबिलिटी है जो कि वेबसाइट पे होती है, ठीक है। मोस्ट ऑफ टाइम ये वेबसाइट पे ही होती है। LFI local file inclusion, मतलब कि ये अटैकर है, ये अटैकर्स वेबसाइट है, ओके, ये वेब एप्लीकेशन server है एक दूसरे का, ये वेब एप्लीकेशन है, मतलब दूसरे का वेबसाइट है, राइट। अब LFI vulnerability कैसे एग्जीक्यूट होगी? टॉपिक क्या है? Local file inclusion. तो LFI vulnerability कैसे एग्जीक्यूट होगी? सबसे पहले हमें ढूंढना है ये वेब एप्लीकेशंस के ऊपर कि वेबसाइट हैकेबल है कि नहीं। तो वो कैसे ढूंढे है? ये देखो, अटैकर क्या करेगा, उस वेबसाइट का एड्रेस है A B C dot com. क्या है? A B C dot com, ये वेबसाइट का एड्रेस है। अब वो ढूंढेगा उस वेबसाइट पे कि something question mark file something something something, ये वाला टॉपिक मतलब ये है कि नहीं, ठीक है। अब उसके लिए मैं क्या करता हूँ, मेरे सिस्टम में, खुद के सिस्टम में मैं एक वल्नरेबिलिटी क्रिएट करके रखता हूँ। C D slash var W W W H T M L, मैं P H P services start करता हूँ। <clears throat> One nine two dot one six eight dot forty three dot, मेरा I P address क्या है, two one seven eight zero. Okay, मैं एक सर्विस स्टार्ट किया हूँ। अब देखो यहाँ पर एक फाइल है, क्या है फाइल? फाइल का नाम क्या है? L F I dot P H P. दूसरी एक फाइल है L F I two dot P H P, C M D dot P H P, result dot H T M L, ऐसे चार फाइल है। अब ये फाइल कहाँ पर है? ये कॉमन सेंस है, ये है W W var H T M L, sorry var W W H T M L इस फोल्डर में है। Got it. अब यहाँ पर मैंने कुछ कमांड टाइप किया है, कमांड है P H P hyphen S, मेरा I P address को, अ, सेमी कॉलन एटी जीरो। इसका मतलब होता है मैं P H P services start करता हूँ किस server के, किस I P के ऊपर, मेरे सिस्टम के ऊपर, और वो सर्विसेज एट जीरो पोर्ट के ऊपर ओपन हो जाएगी। मतलब मैं वेबसाइट ओपन करता हूँ, इस I P को ओपन करता हूँ किसी वेबसाइट पोर्टल, वेबसाइट के, अ, यू आर एल में, तो वहाँ पर मैं इस फाइल को एक्सेस कर सकता हूँ जो कि पीएचपी फाइल है। Even I can access HTML file also. तो कैसे, ये वाली लिंक के थ्रू ये मुझे लिंक बन, बन जाती है, ठीक है। तो मैंने ये कॉपी किया और लेट्स सी, हमने विंडोज़ ओपन किया हमारा और यहाँ पे पेस्ट किया उस फाइल, सॉरी उस वेबसाइट को। रिजल्ट क्या आया, नॉट फाउंड। क्या not found? The requested, uh, resource was not found on this server. Okay, कोई बात नहीं, बट उस वेबसाइट पे स्लैश में हम लिखते हैं कि लाइक ये वाला फाइल कौन सा, रिजल्ट डॉट एच टी एम एल। देखो मैंने ना विंडोज़ में, विंडोज़ में मैं आई पी ओपन किया हूँ तो मुझे यहाँ पर क्या रिजल्ट आया, ये जो है आई, मतलब ये जो है नॉट सच अ फाइल और डायरेक्टरी, उसने बताया कि, अ, जो रिस्पॉन्स दिया है वो रिस्पॉन्स भी यहाँ पर आउटपुट दिखा रहा है। ओके, अब हम यहाँ पर टाइप करते हैं result dot H T M L file, तो ये ओपन हो रही है। मतलब मैं लिनक्स में जो सर्विस स्टार्ट की है वहाँ, मतलब एक वेबसाइट हमने मेरे, मेरे लिनक्स सिस्टम में एक होस्ट किया है, वेबसाइट होस्ट किया है, मैंने खुद के सिस्टम में वेबसाइट बनाई है। देखो result H T M L green में आया, मतलब एक्सेसिबल हो रही है। हम, हम किसी और बंदे ने, आ, इस फाइल को एक्सेस किया है तो वो ग्रीन में आ जाता है, ठीक है। अब मैं दूसरी फाइल एक्सेस करता हूँ जो कि C M D P H P file है। लेट्स सी क्या रिजल्ट आएगा। मैंने ये हटाया और ये यहाँ पर एक फाइल बन, तो यहाँ पर कुछ भी रिजल्ट नहीं है, ब्लैंक है, उसमें कुछ भी नहीं है। सपोज मैं यहाँ पे LFI टाइप करता हूँ और एंटर करता हूँ, या एल एफ आई टू टाइप करता हूँ बिकॉज वहाँ पर टू नाम की भी फाइल है। हाँ, तो हेलो नाम आया बिकॉज एल एफ आई टू में हेलो टाइप किया है और कुछ कोडिंग है तो वो भी हमें यहाँ पर पॉप अप हो रही है। मतलब मेरा लिनक्स सिस्टम जो है वो as a website hosting service हो गई है, राइट। ये क्या हो गई है सर्विस, मतलब काली लिनक्स जो है वो उससे मैं, मैं एक वेबसाइट बनाया हूँ और उसको मैं मेरे विंडो सिस्टम में ओपन कर सकता हूँ। Even you can also access this website, ये, ये आईपी वाला, बट ये रीचेबल नहीं है आपके पास। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, मेरे काली सिस्टम को आपने आपके सिस्टम तक रीचेबल करने के लिए कौन सी सर्विस स्टार्ट करनी पड़ेगी या क्या करना पड़ेगा? Any, anybody having idea about it? क्या कर सकते हैं, काय करू शकतो आपण वरून?
सर्व्हिस स्टार्ट करू शकतो ना आपण F T P F T P
विच, विच वेबसाईट होस्ट करायची आहे अँड ती हा एच टी टी पी, ठीक आहे.
H T T P.
सर्विस स्टार्ट आहे ऑलरेडी सपोज, जी पी एच पी ने स्टार्ट केली आहे, but I just want to like make sure my website can reachable to you.
एन एफ एस नहीं.
नहीं नहीं नहीं, H T T P is okay answer, right? But अभी जो वेबसाईट आहेत या जी जी सर्व्हिसेस आहे ती फक्त आणि फक्त माझ्याच लोकल नेटवर्कसाठी अवेलेबल आहे, not for you.
हाँ. Hmm.
If you type this I P address in your browser, the सर्विसला और this, this file, uh, like open नहीं होगी.
hmm.
तो उसके लिए त्यासाठी मला काय करावं लागेल जेणेकरून माझी ही फाईल तुमच्यापर्यंत रिचेबल होईल, तुम्ही पण ॲक्सेस करू शकता. अर्चना क्या कर सकते हैं?
Ngrok.
Exactly the point is हमें क्या करना है, पोर्ट फॉरवर्डिंग करना है. So what is, what does mean by port forwarding? हमारी सर्विसेज को ग्लोबली एक्सेसिबल करके, करके देना है, आप, आप तक पहुंचाना है, मतलब मेरे नॉर्मल लोकल सिस्टम को आप तक पहुंचाना है. मैंने जो वेबसाइट होस्ट की है मेरे सिस्टम में, वो वेबसाइट आप तक आनी चाहिए. तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, पोर्ट फॉरवर्डिंग. एनजीरॉक, एनजीरॉक क्या करता है, हमारे server को जो भी पोर्ट है उसे बाहर तक रीचेबल करवा देता है, राइट। हाँ, ये था एनजीरॉक. अभी, अभी वो हम लोग नहीं करेंगे करंटली, ठीक है। समझ लो कि एक वेबसाइट बनी है, L F I dot P H P नाम की एक फाइल है, और वहाँ पे, ठीक है, लेट मी मेक श्योर कि वहाँ पे जो पैरामीटर है वो क्या है, W W W H T M L L S cat L F I two में क्या पैरामीटर, ये, ये, ये कोडिंग है, ठीक है, उस फाइल में ये छोटा सा कोडिंग है ना, ये पॉपअप हुआ है हेलो एच वन एच टू, ये कहाँ पर पॉपअप हुआ है, यहाँ पे इस वेबसाइट पे हेलो. ये कोडिंग नहीं दिखाएगा, उसके अंदर जो टैग है वो हटा देगा और बस बाकी चीज़ें हमें दिखाएगा, ठीक है। लेट मी चेंज कोडिंग और देखते हैं क्या आंसर आता है. नैनो किया मैंने एल एफ आई टू, और ये जो कोड है इसे मैं फॉन्ट कलर चेंज करता हूँ, font colour equal to red, और इस फॉन्ट को हम लोग करते हैं क्लोज, ठीक है। अब कोडिंग नहीं आती, इट्स ओके, ज़रूरी नहीं आपको ये आना, मैं बस डेमोन्स्ट्रेशन दिखा रहा हूँ. फॉन्ट सेव किया मैंने और लेट्स सी दूसरे यहाँ पर ब्राउज़र पे दिखता है कि नहीं. रिफ्रेश, ग्रेट, रेड कलर आ गया. मतलब जो भी कोडिंग में चेंजेस कर रहा हूँ ये यहाँ पर पॉपअप हो रही है, मतलब आपको भी दिख जाएगा. मतलब कि Facebook पे कुछ अपडेट आता है, कुछ चेंजेस होता है तो आप भी देख सकते हो ना. वैसे ये, ये जो है लिनक्स, समझ लो कि ये मेरा server है और यहाँ पे जो भी कोडिंग मैंने होस्ट की है वो पोस्ट हो रही है अदर लोग मेरे या मोबाइल पे भी हम लोग इस आईपी को देख सकते हैं। अब मेरे पास डोमेन नहीं है इसलिए मैं आईपी यूज़ कर रहा हूँ। So what what is different between domain and IP address? There are no different. Domain like domain name होता है जो लोगों को समझने के लिए ईजी होता है, like Facebook dot com, but उसके पीछे भी एक आईपी एड्रेस है, सेम वही वही हम लोग यूज़ कर रहे हैं अभी करंटली। मेरे पास डोमेन नहीं है, परचेस नहीं किया मैंने कोई भी, मेरे पास है बट मैं यहाँ पर यूज़ नहीं करने वाला हूँ, ठीक है, वो बहुत बड़ी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस हो जाएगी। सो नाउ uh, जो आईपी एड्रेस है वो मेरा वेबसाइट का आईपी एड्रेस है, समझ लो। ओके, सो और एक चीज़ मैं देखूंगा, ये छोटा सा कोडिंग था जो पॉपअप हो रहा है बट पीएचपी कोडिंग दिखते नहीं है, ठीक है, ये बस सर्वर साइड ही देखेगा, क्लाइंट साइड पीएचपी कोड नहीं दिखेगा। उसमें क्या लिखा है मैंने, फाइल को ट्रिगर, कोई भी फाइल को मैं इस कोडिंग से देख सकता हूँ और उसका वेरिएबल है गेट वेरिएबल, जिसको पीएचपी आता है उसे समझ में आएगा, जिसको नहीं आता है इट्स ओके, ये डेवलपर की कोडिंग है, धीरे धीरे आपको समझ में आएगी, ठीक है। ये जो फाइल इक्वल टू गेट जो पैरामीटर है, इसका मतलब होता है कि ये फाइल जो यूज़ करेगा उसको क्या करना है, फाइल पीएचपी के बाद क्वेश्चन मार्क लिख के फाइल नाम लिखना है, ठीक है। उसका मतलब इस तरह से लाइक दिस, ये जो फाइल आएगा एज अ क्लाइंट वो टाइप कर रहा है क्वेश्चन मार्क, ठीक है, यहाँ पे टाइप किया क्वेश्चन मार्क और फाइल, ठीक है, इक्वल टू लिखना है और एंटर करो। अब इस, इसका तो आउटपुट कुछ भी नहीं आया, ठीक है, बट आउटपुट क्या आएगा, आउटपुट ये आएगा, वहाँ पे नीचे कोडिंग में लिखे है इंक्लूड फाइल, जो भी इंक्लूड करेगा फाइल, आ, मतलब हम लोग जो भी फाइल आप वहाँ पे असाइन करेंगे इक्वल टू के बाद वो फाइल वो शो करेगा, ठीक है, उस फाइल को रीड करेगा। ये छोटे से कोडिंग का मतलब है। अब कौन से फाइल को रीड करना है, तो मैं क्या करता हूँ result dot H T M L file को ही रीड करता है। लेट्स सी, वही वही पर जो है, तो मैं रिजल्ट फाइल यहाँ पर लिख सकता हूँ, ये हटा के पूरा का पूरा, बट उस कोडिंग को हम लोग यूज़ करके देखते हैं क्या ये सच में किसी फाइल को रीड कर सकता है। Let me enter result dot H T M L file after L F I two P H P question mark file. इसके बाद यहाँ पर मैं result dot H T M L type करके देखता हूँ, wow I got a file result. जो फाइल मैंने यहाँ पर टाइप की है वो फाइल मुझे यहाँ पर नीचे दिखने को मिल रही है। चलो ठीक है, मैं यहाँ पे कुछ चेंजेस करता हूँ और फिर देखते हैं क्या आया रिजल्ट। कुछ भी नहीं, मतलब ये जो वेरिएबल है ये देना ज़रूरी है और वो पता होना भी ज़रूरी है। अब आप बोलोगे कि लाइक ये कोडिंग दिखते ही नहीं तो हमें कैसे पता चलेगा। ऑब्वियसली वहाँ पर डेवलपर क्या करता है, ये ड्रॉबैक्स रखता है, वहाँ पर प्रॉब्लम्स फ्लोज होते हैं कि वो लोगों ने ये इम्बेड किया होता है कहीं पर, और हम किसी भी पेज को ओपन करते हैं तो ऑटोमेटिकली क्या होता है, ये उनका फाइल फॉर्मेट अपने आप आपको दिखता है क्लाइंट को। फिर हम बस इस फाइल को रिमूव करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखता हूँ, दिखाता हूँ इन यू आर एल, ये डॉर्क है हमारा, सपोज इसमें लिखना है मुझे, अ, index dot P H P या, अ, file, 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 sorry question mark, call cut झाला, एक second, <clears throat> file question mark equal to about dot P H P suppose, ठीक है। तो मैं एक रैंडम वेबसाइट सर्च कर रहा हूँ, डॉर्क चेंज करते हैं, ओके मिल गई। ओके तो ये है एक फाइल, ठीक है, website L F I R F I, हम्म, ये देखो, ये देखो, ठीक है। तो एक रीडेबल वो होता है A T C pass W D file, जो कोई भी रीड कर सकता है ना, normal user also can read this file. तो मैं ये फाइल सक्सेसफुली ओपन कर रीड कर सकता हूँ, तो समझ लो हम लोगों ने L local F file inclusion किया है, हम लोगों ने system files को रीड किया है, LFI inclusion हो गया। यहाँ यही तक का हमारा टॉपिक है, समझ लो, आगे का हम लोग बाद में देखेंगे। यहाँ तक समझ में आया कि ये जो वेबसाइट है उस बंदे का लोकल system files जो पास डब्ल्यू डी होता है उस फाइल को हम लोग ने रीड किया, तो समझ लो ये लोकल File Inclusion vulnerability इस वेबसाइट पे है। अब इसका यूज़ हम आगे जाके बहुत बड़ा करेंगे, that is like different things, but right now, uh, what we done, we just read this file, which one A T C pass W D file, which one कर सकता हूँ। ओके, तो पॉइंट क्या है, if I can read passwd file जो सिस्टम की है, then I can read other file also. So अभी बाकी फाइल्स कौन से मैं रीड करूँ, क्या कौन सा फाइल रीड कर सकता हूँ? मैं शैडो फाइल रीड करने की कोशिश करूँगा तो वो रीड नहीं होगा, बिकॉज वो बाकी लोगों को रीडेबल नहीं है। रूट एक्सेस होना चाहिए शैडो फाइल को रीड करने के लिए। पासवर्ड फाइल कोई भी एक्सेस कर सकता है, इसलिए कोई भी हैक उसे सॉरी ओपन कर सकता है। नाउ मैं एज ए हैकर मैं ट्राई करूँगा लॉग फाइल को चेक करने का। सो लॉग फाइल बहुत जगह पे होता है, ठीक है। You can try to find कौन से कौन से लॉग फाइल होते हैं। मैं आपको लिस्ट दूंगा। अपाचे के लॉग्स होते हैं, एस एस एच के लॉग्स होते हैं, और सारे लॉग्स होते हैं, ठीक है। वो लॉग्स आप एफ टी पी के लॉग्स होते हैं, F T P log poisoning भी है, ओके। तो वो लॉग्स आप ढूंढ के उनका लॉग्स रीड कर सकते हैं कि नहीं वो देख सकते हो। Let me try for var log file और ऑथ लॉग फाइल, ये एस एस एच का लॉग है, इसको मैं रीड कर सकता हूँ कि नहीं देखता हूँ। हाँ, I can read this file, but ये जो सो एक बार मुझे पता चला एल एफ ए हो रहा है, then do log poisoning और any other things. So the point is first log poisoning क्या होती है। लॉग पॉइजनिंग की कोई भी लॉग फाइल को हम लोग रीड कर सकते हैं, तो उसे हम लोग पॉइजनिंग करके उस फाइल में कुछ हमारा मलिशियस कोड ऐड करेंगे और उसके थ्रू हम लोग वेबसाइट को हैक करेंगे। आप करो इतना और उसके बाद हम लोग पॉइजनिंग क्या होता है और पॉइजनिंग कैसे करते हैं वो देखेंगे। अभी के लिए इतना बस हुआ, राइट। कल या, या आज ही आप लोगों ने यहाँ तक किया तो मैं नेक्स्ट पॉइंट पढ़ाऊँगा, बिकॉज क्या हो रहा है ना, पूरा का पूरा मैं लूँगा ना तो वो आधा समझ में आता है, आधा बाद में बाउंस होगा। सो बेटर है आधा पहले कंप्लीट करते, देन आधा बाकी बाद में कंप्लीट करेंगे।